आईए दोस्तों आपका एक नदर कृष्टेल में स्वागत है आज हम आपको उस पौधे को दिखाना चाहते हैं जो हमने छे फुट से जो है उपर से तोड़ा था और आप उसमें उस पौधे को देखिया आप उसमें इतिनी अच्छी शाखाएं जो है निकल रही है एक शाखा निकल चुकी ये दूसरी निकलने को त्यार है तो अब जो इसमें है दो शाखाएं जो है बन चुकी है समझरो आप हम आपको दिखाते हैं तो ये पौधा जो है और एक भाई ने हमारे से कोश्चन भी किया था कि जो पते पीले हो रहे है पते पीले होने का मतलब ये है कि अगर हमारा पौधा टैनी तूट जाती है उससे भी पौधा जो है हमारा पीला होता है और हवा से भी तूट सकती है ये नहीं कि अपने आप तूट जाए अपने आप तैसे नहीं तूटती लेकिन हवा से जो है तूट जाती है और तूटने के कारण ही जो है पिछे जो है पते जो है पीले पड़ जाते है लेकिन पीले पते का भी ये मतलब नहीं कि यो सूख और वो जो है अपना धीरे-धीरे रंग जो है बदल देते हैं तो ऐसे ही हमारे भी जो है यह जो पौदा हमने छे फुट का पौदा त्यार किया है इसकी आगे से हमने भी टाइनी जो है तोड़ी इस टाइम तो इसमें भी पत्ते पीले हो गए पत्ते पीले हो गए लेकन पीले होने से जो है धीरे-धीरे जो है यह इसका रंग बदलते जा रहा है और रंग बदलते-बदलते जो है यह पत्ता हरा हो चुका है काफी अभी भी पीले है पत्ते दिखाते हम आपको पौदे को भी क्यूंकि अब जो है इसमें छे फुट से जो हमने इसकी शाखा तोड़ी थी तो इसमें द्वारी नीचे से लेकर शाखा जो है द्वारी नई आ रही है तो ये देखी पहले तो आप इस पहुदे को ही देख दीजिए ये पत्ते जो है ये ये देख लिजिए ये पीला है इसके साथ ये दूसरा ये भी पीला है ये जो साइडे जो है पीली है ये जो है पीली है ये लेकिन ये धीरे धीरे जो है ये हरी हो रही है जैसे कि यहाँ पे भी ये देखिए और इसी में जो है अंकर जो है निकल रहे हैं ये जैसे ये अंकर निकल रहे है ये इस अंकर को हमने तोड़ देरा है ऐसे क्योंकि हम इसको रखेंगे निक्योंकि ये छे भुट से नीचे है कि अगर हम एन अंकरों को रखेंगे तो ये जो है हमारे अंकर इसमें, जो है, पौध़े को इए खराब करेंगे इसलिए हम इस पौधे में जो है अंकर को जो है छे फुट से जो है निच्चे के उंकर को हम सारे तोड़ देंगे अब यही पौदा देखिए कितना प्युड़ा पत्ता है ये ये पता तब ही प्युड़ा हुआ जैसे बीच में बजरी भी गिरी बजरी का जो है इसमें निशान है ये देखिए बजरी का भी निशान है इससे भी पत्ता प्युड़ा हो गया लेकन धीरे धीरे रंग काफी बदल रहा इसका और ये जो है शाखा यहाँ पर भी आ गई है दूसरी शाखा इसमें यहां आ रही है तो ये शाखा जो है ये हमने ये उपर वाली शाखा रखनी है आप उपर वाली शाखा को हम नहीं ठेडेंगे और जो हमने छे पुट से तोड़ा था यह देखिए, यह हमने यहां से छे भुट से तोड़ा था, तो यह आखा हमारे नई चल पड़ी यह शाखा, यहां से अब यह दो शाखाएं हो गई अब एक इस साइड जाएगी, एक इस साइड जाएगी, इसी से हमारा जो है यह पौदा जो है, त्यार होगा, जैसे कि यह पौदा पीछे है हमारे साथ, यह पौदा, साइड में यह पौदा भी है, ऐसा पौदा जो है, यह हो जाएगा ये भी जो है इस पौदे में भी शाखा है थोड़ी हमारे गलत रहे गई थी क्योंकि इसका इतना ग्यान हमें भी नहीं था लेकिन जब इस को हमने लगाया और देखा और जगा में भी देखी की भी फिर हमारे को पता चला कि किस डंग से पौदा बनाना है तो ऐसे ही पौदा ये भी हमने इसी डंग से जो है ये बनाया है आप जो प्राना पौदा दखाते हैं आपको प्राना पौदा भी हमने इसी डंग से त्यार कि यह देखिए यह तना है यहां से चलाइए और जो यह मोड़ है यह मोड़ भी नहीं आने चाहिए इसमें जैसे यह मोड़ है यह मोड़ भी नहीं आने चाहिए इसमें यह सीधा रहना चाहिए इसमें हमें भी इस चीज का पता नहीं था कि इस पौदे को हमने किस डंक से बनाना है यह पौदा ऐसे आना था जैसे यह सीधा यहां आए ऐसे आना था यह इसमें भी जो है उपर छे फुट में जो है शाखा सबहत्र है थोड़ी है कि छेपूर से द्रशाका थोड़ी है और आप यह देख डीजो इसमें वक्ता है कैसे से लग रहा है कि बिलकुं लदवाक कि यह फर लग रहा है इसमें यह देखिए इस वक्त फर्व की जो है इसमें कोई भी ऐसे नहीं है फर्व जो है अच्छा लगा है तो ऐसे पौदा बनाना है आप भी ऐसे पौदा बनाएं क्यूंकि अब वीडियो भी हम बहुत कम डालेंगे क्यूंकि अब इतना समय नहीं है हमारे पास भी जो हम वीडियो डालते रहें इसलिए हम वीडियो भी आपकम डालेंगे लेकिन जितनी वीडियो डाल दी है उसमें उतना जो है आप अवश्य देखते रहिए और आपी लगाएं पोदे तो आपी इसी ढंग से जो है पोदे को बनाएं इसमें कोई खाद डालने की जरूरत नहीं है सिर्फ गोबर की खाद डलता है इसमें इसमें और कोई खाद आने की जोड़त नहीं है क्योंकि विए बगैर खाद की दौए काम आता है इसके लिएshore पमारियों के आता हैंर और भीमार्य की रोख काटती है तो थेंक्यू दोस्तों बने रही हैं आप हमारे चैनल के साथ देखते हैं इस चैनल को इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और लाइक भी करें और आगे शेर भी करें धन्यवाद